इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुए को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीडी दिखे जलती जहां, पबलिक प्लेस पर सिगरेट भी ना मना है, उल भुम्रपान ना करें, ना करने दें, धुम्रपान पढ़ेगा मिहंगा, खुशी कौन नहीं चाहता, लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान मिहंगा पढ़ता है, धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है, और आपके चाने वालों के लिए भी धुम्रपान पड़ेगा महंगा सिगरिट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है शाराप पीना सेहत के लिए हानिकारक है कि अधिया कि अधिया नमस्ते जी हाँ वो अंदर है नमस्ते जी खाना खाया भाई सब काफी पीना आपने सुनो लक्ष्मी तुम ठीक तो हो ना आप हो न मेरे साथ वो देखो अभी हमारे घर से एक बेटी बाहर जा रहे है तो मुझे एक और बेटी ही चाहिए समझ गई यह अकेरी बस नहीं हुई क्या अब दूसरी बेटी जब पैदा होगी तो मैं भी उसे अपनी मा का नाम दूँगा सावित्री अगर यह नाम लोग सुनेंगे तो हसेंगे बड़ी एक्ट्रिस का नाम है ऐसा क्या कह रही हूँ उसके बारे में तो मुझे पता नहीं हूँ लेकिन तुम्हारी मा तो बहुत बड़ी एक्ट्रिस है एए मा को बताऊं क्या हुँ पताऊं क्या क्याया पताऊं क्यादे हुँ मैं तुम्हें सिर्फ कुस्से में नहीं मार रहा हूँ अपने परिवार के लिए मार रहा हूँ सिर्फ मुझे पता चला इसले मार कर छोड़ रहा हूँ मेरे भाईया को पता चलता तो अब तब तब तुम खत्म हो चाते मेरी बेहन तुमसे प्यार करती है क्या कभी उसने तुमसे बात की है क्या तो फिर यहां किस दो सौतीनक शत्र चतुर्थी के दिन पैदा हुई है इसलिए जिससे वो शादी करेगी वो बहुत ही भाकिफान होगा ये बात इसे पता है इसलिए उसे भगा ले जाने के लिए आया है बेटा हर इंसान बुरा नहीं होता है बेटा कुंडली मिली है ये सोच कर लड़की को भागा करने जाना चाहते है आदम दूबारा अगर ये सोच अपने ख्याल में बिलाया तब बहुत बच्चता होगे ये मेरा वादा है तुमसे क्रिश्ना कहां गया बहिया कहां चले गए थे कब से ढून रहा हूं में चोटा सा काम था जाओ जागर काम देखो लड़का अमरीका से है ना हाँ वहीं से है यहां से अमरीका के लिए बस है दिदी हाँ बस है मीना लेकिन उसे बस नहीं कहते एर बस कहते है मां क्या हुआ मां मां अप घ्री क्या हुआ है झाल डूल, आरती शुरूए, पैट्ज आप ही उठ नहीं सकति हैं माच्री, बखुरो, पिसि हुआ होती याद जाए है भई शयार सा ठीड मेरोढ मादा करmem जोर लगां, पिस जोर लगां दोना हो इट कुछ नहीं होगा बेटी आज नहीं होगा बेटी जोर लगां, जोर लगां आहाँ झाल झाल प्राश्ट एला झाल सावित्री शादी के सपने इसकी आखो मैं नेखू है ये एनखी पुड़िया सबसे सुना शेहराई की धुन सुनते ही ये चेहकती है ऐसे मंगल सुत पहनने को मचले दुलिहन जैसे जामुनी आखो वाली लटकी है ये मत वाली सबसे है ये निराली जब ये हसे तो खुश बूड़ती है चले जादू खिल जाए घर हर सुन मंगल जादू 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 सब की है चहती सा वित्री हो शादी की इसको जल्दी बड़ी है ये गुडिया अनोखी बाबने शादी के जोड़े में सेती है सपनों में खो जाती है रहती सदा ही खाब में शाश रचन मन्दारों शाश गरम पावजी बर्यों आदी काल तो नम्ठिडू हो शाय में आए अनोखी बड़ी बाबसफे वहां को जिए चैस चन मन्दारों शाजड़े शाजड़े हो ये फीर शाचन मन्दारों हो जोड़े में खावजी बाबसफे वटिए कल जो मैंने होमवर्क दिया था किसने कंप्रेट नहीं किया कमओन गेट अप क्या हुआ हो मत क्यों नहीं किया आप ही ने तो कहा था कि होमवर्क नहीं गया तो शादी करवा दूंगा इसले नहीं गिया हुआ हुआ है अलबेले गुडिया एक आईर सुन नहीं शैनाई सुनके हुई पैदा सुनो शादी के सपने इसकी आखो में देखो है ये अनोखी गुडिया सबसे सुनो अरे सावित्री तुम इन गहनों में कितनी खुबसुरत लग रही हो कोई तुमी मेरी में नसर ना लग जाए तुझे इतना सवरने के क्या जरूरत है क्या प्राब्लम है क्या गलत किया मैंने इसके बाद तो मेरी ही शादी है ना इसलिए अरे पॉगलो जैसी बाते मत कर चल गहने उतार पूजा का टाइम हो रहा है अच्छा दीदी तुम्हें जाने के लिए भी टाइम है ना तो तुम अभी सबना बैक्यों पैक कर रही हो हो हरी मून के लिए क्या बस क्या दीदी आप पाकिंग का टेंशन बेकार में क्यों ले हो यह ले तुने उस लड़के को देखा है तुम शादी करने बाली हो ना इसलिए मैंने उसे नहीं देखा उस दूले को तुने अपने आखों से देखा है क्या कैसा भी हो क्या फरक पड़ता है मेरे लिए शादी सरूरी है तुससे सवाल पूछ रही हूँ क्योंकि मैं ही ब उनके साथ मेरी शादी करवा देंगे न पागल हो गए है जो तू शादी करेगे उससे कोई भी रहने दो मेरे लिए शादी इंपोर्टेंट है तेरी मंजी उधर से मत चाओ पाँ चाचा है इधर से चाओ इसमें मुझे कुछ गड़बर लग रहा है कोई गड़बर नहीं है मैं ही जीतूँगा पत्ते फेको क्या हुआ भावी? आपके भाई को देखो बेटी की शादी हो रही है और ये पत्ते खेलने में व्यस्त है आरे वो तो ऐसी खेल रहा है आप टेंशन मत लिजे मैं सब कुछ देख लूँगा वैसे गौरी पुजा का समय हो रहा है बिटी या रेडी है ना? नहीं पता अभी देखती हूँ जी भावी शो चाचा जी सही वक्त में बताया इसलिए बच गया अगर ये ना होती तो आज हमारी इसत मिट्टी में मिल जाती गहने तो बहुत भारी है मौसी संभालकर सारे मेरे गहने है डीदी का है वो साड़ी का है में रही है डीदी घर से भाग गई है ये क्या बात कर रहे है तू? बावी, गौरी पुजा का समय हो रहा है लेट क्यों कर रही है? जल्दी चलिए और क्या लेट होगा बेटा बड़ी वाली घर छोड़कर भाग गई है अरे क्या हुआ? सब अपना ही प्लानेट अच्छा, ऐसा क्यों पुजा? उनको पता चल गया तो सोचो क्या होगा कुछ नहीं होगा भावी अगर वो भाग गई तो इससे शादी कौन करेगा? लेकिन ऐसा क्यों? वे वकूफ, ऐसी लड़की के घर में कौन शादी करेगा? तो क्या मेरी भी शादी कभी नहीं होगी? इस चन्द में तो कभी नहीं भाईया सुननेगे चिला ये बात चाचा जी, दीदी कहा गई है? मैं आपको बताती हूँ चाचा जी, प्लीज चाचा जी, मुझे शादी मन्सूर नहीं शादी नहीं करनी थी तो पहले इंकार करते थी शादी रुकी तो भाईया की इससा डूप जाय की इससे पहले उनको पता चले तुम चलो यहां से प्लीज चाचा जी, चाचा जी प्लीज प्लीज चाचा जी प्लीज इसकी शादी तो हो गई, अब मेरी लाइन क्लिया है तुम्हें पल्जु सारी पहने दीओ मैंने नया रिंग्टोन सेट किया है मुझे भी वैसी जारी एक दिम सोने जैसा दुला है हमारा हर को यही सोचता है, लेकिन सिर्फ बोलता है सोना नहीं देता मैं सोना सोना रिंग्टोन लगाऊं क्या? तुझे रिंग्टोन सेट नहीं करना है, सावित्री को सेट करना है वो मुझे पटेगी क्या? 32 दिखाएगा तो कभी नहीं पटेगी मेरे कह मुताविक चल मेरे पास एक प्लान है ससुर जी को पटा लूँगा, तब बेटी अपने आप पट जाएगी जा कर देख उदर क्या हो नहीं, चलो क्या हुआ? भाहिया, मौका अच्छा है, सावित्री के लिए कोई अच्छा रिष्टा देख लें अरे अभी तुम बड़ी बेटी की शादी हुई है कुछ साल रुक उसकी भी हो जाएगी मेटा रहने दे, 35-40 साल की होने के बाद इसकी शादी करवाएंगे अरे बेटी की शादी के लिए अच्छा लड़का भी तो मिलना चाहिए ना, ऐसे कैसे करते? ढूंडेगा तो मिलेगा ना हमारे बाजु वाला सार्थी अपने बेटे के लिए लड़की ढूंड रहा है उनकी खेती का काम भी हम लोगी देखते हैं, बहुत अच्छा परिवारे भईया अरे लेकिन अभी के अभी कैसे कृष्णा? क्या बात हो रही है? कुछ नहीं, सावित्री के रिष्टे की बात चल रही थी अरे, बात आप तक पहुँच गई क्या? हाँ, वो कृष्णा बता रहा था कि कृष्णा का मतलब? वो तो बहाद है नोने जैसा का, वैसा ही कीजिए आप मेरी इतनी तारिफ मत कीजिए सावित्री के शादी उनसे हो रही एने कैसे पता चला ये क्या? रॉंग कनेक्शन मेरा सीम तो नया है इतना क्या सोच रहे है भईया? समाना बहुत खराब है पता नहीं किसके दिमाग में क्या चलता रहता है भावी कह रही है ना अच्छा रिष्टा है एक बर मेर तो लीजिए चलो ठीक है जब सब लोग करे हो तो उसी से रिष्टे की बात कर दें ठीक है ऐसा कड़िया क्वालटीव ने इस नहीं दिया आपकी शादी तय हो जा इसके लिए बुद्धी श्रीडी मनत मांगने के लिए जाने वाली है हमें भी जाना है बैक पैक करो मज़ाएगा बहुत मज़ाएगा दादी ने बताया तुम लोग श्रीडी जाने वाले हो ना मनत मांगने के लिए अभी तो गाव बदल रहा है फिर हवा भी बदलेगी और तुम्हें भी बदलने वाला एक दिन आही जाएगा तब तुम्हारे हिसाब से शादी नहीं होगी और नाही दादी के हिसाब से वो जैसा चाहेगा वैसा ही होगा आल दे बेस्ट सत्ती कैसा होगा वो दिदी यह क्या है कोल की बाद मा को बताई तो तुम्हारा खुन कर दूँगा तुने जो किया अगर वो सुने भी तो तेरा खुन कर देगी मामा जादा मत बोलो नहीं रुकूंगा और बोलूंगा क्यूं भया यह पार्टी में नहीं जाना चाहता था तो क्यूं लेकर गए इसको इसलिए तुम्हारे और तुम्हारे बेटे से दूर रहना चाहता हूं तो मैंने दस दिन का ट्रिप प्लान किया है यही बताने आया था गलती से भी मेरे साथ आने की कोशिश मत करना एक काम करो तुम्हारा मेरा कोई उस्ता नहीं है, ऐसा बोर्ट गले में टांकर घूमो लाइफ में पहली बार अच्छा एडिया दिया है, थेंक्यू यह लो, फकड़ो, कंटेनियो श्रीडी जाने वाले इदर हो, फ्रेंडी ट्रेवल्स, फ्रेंडी ट्रेवल्स, आओ आओ इदर हो सब कुछ रेडी है ना? सब रेडी है सर माइक तो के है ना? एक दम होके है सर वेलकम टू फ्रेंडी ट्रेवल्स वाइजएक से शृड़ी जाने वाले सभी यातियों का मैं स्वागत करता हूँ ये दो दिनों का सफर है इस सफर में आप लोगों का मौनरंजन करने के लिए रंगा एंड गंगा म्यूजगल गुरूप को एपॉइंट किया गया है ये फोटो वाला गाड़ी में चाड़ रहा है इससा हमारा निवेद दैने आपका शुक्चिन तक फ्रेंलि ट्रेवल ये पोटो वाला गाड़ी में चाड़ रहा है गया वह गाड़ी में चाड़क करें इससे वाल कोई लेना देने नहीं है सूर्स उठाओ साथ और ये नौ सुनो हार्मोनियम लोर बर्थ ढोल बाजा तुम्हारा पर और हमारे लीडिस हमारे सर के साथ रहेगी वह रास्ते में खड़ा रहता है मैं रास्ते में कहां खड़ा था अरे रुद्ना यार बात करना हूं इतनी भारी चीज मैं नहीं उठा सक कैसे पक्ड़ू मैं चुप चाप पकड़ और ये सावित्री कहां रहे गई पाप्रे सावित्री बेबी काड़ी चल पड़ी है आजो बेबी छोट जाएंगी ट्रेल साथी बेबी सोरी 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 बेबी बेबी ओतारम जी ओतारम नहीं जस्ट अवतार यार तुने बताया नहीं से अवतार आरे वह सब रहने तो यार चावन तक आने वाले बेबी बावन से पहले ही गाइब हो गई क्या हुआ बावन से पहले गाइब हो गई मैं समझें प्राबलम की शुरुआत हो चुकी है तुम भाग रही थी तो मैं गिर गया जी कहां जाना है एस्टू क्यों जा रही हो मेरे दिल के अंदर आ जाओ ना वहां की बर्थ एक्दम खाली है खुबसूरत पैसेंजर का इंतजार है करवा दू रिजर्विशन ट्रेन चूटने से बचा लिया थैंक यू तो बोलो थैंक यू जी अरे मेरा दिमाग खराब होते जा रहा है बेबी कहा है आओ तारम जी सत्थी अहां बेबी आ गई और प्राब्लम गी मामा तो भी इसी ट्रेन में हो ओवरेक्टिंग देखा बहुत कुश होई बहुत कुश है मामा अब तुम्हाँ गहiah किbuilt अब चले क्या पंगे जबेन क्यों रे दुने अपनी हर्कते शुरू कर दिगल क्या वा था डी में शादी का गाना आा रहा था तो पिछे पिछे यहज़ यह है हमारी जोड़ी बहुत अच्छी लगेगी ना उसे पता चला ना तो चपल की जोड़ी पड़ेगी चपल भी चाहिए तो जोर से मत बोलना जल्दी ही खामोश हो जाएगा जिसके बारे में दीदी ने कहा था वो इंसान ये हो सबता है क्या तो मैं क्या लगता है मैं इसका हम सफर बन परमगा मुझे तो उमीद कम लगती है पर तेरा नशा चड़ी जाता है ऐसे लोग गलत नशे में ही चूर रहते हैं और कोई काम धंदा नहीं होता पता है इने क्या कहा जाता है ठरकी टेस्ट करें क्या बुद्डी का जो ट्रंक नीचे रखावा है उसे ऊपर रखने की कोशिश करो तुम्हारे पीछे देखना करते बें आ जाएगा फोकस उस पर रखते हुई तुने और आलट फोकस मुझे कर रहा है अरे रुक रुक तुझे शरम नहीं आती लड़की काम करी और तुझ देख रहा है बिल्कुल ठीक या बेचा भर भर कर खाता है पर काम कुछ नहीं करता तुम्हें तो बस मौका चाहिए ना अरे पमे जी उसका फोटो दिखा कर कहा था कि कोई संबन नहीं लेकिन वह तो भांजा निकला बत्तमीज भांजा उसकी संबना सिगरेट पीने से हर कोई मरता है फिर भी सिगरेट को गौर्मेन ने बैं किया क्या अरे मुसीबत में ऐसा ही होता है समस्त तो नहीं है साहब जी ये ट्रेन में सिगरेट पी रहा है मुझे बोल बचन दे रहा था सिगरेट की बू आ रही है जैनट राजा रंगा और गंगा मुजिकल वाले आप सब को तहे दिल से प्रणाम कर रहे हैं इस खुबसूरत गाने को सुनाने के लिए हैं में मौका दिया इसके लिए फ्रेंडली ट्रिवल्स के आउतार जी को हम सब की तरफ से तहे दिल से धन्यवाद इसमें ताली बजाने की क्या बात है अब देखो ये लोग हिला हिला क्या रख देंगे राम तेरी गंगा मैली फिल्म में हिरोईन बाबा की भक्त है इसलिए उन्होंने बाबा के लिए गाना गाया वो गाना है सुन बाबा सुन अब उसका तात्पर ये मेरे शिषय समझाएंगे, तो समझाओ मेरे शिषय जै साहि Za Raam सुन साहिवा सुन, मतलब सुनो साहिवाबा शुनो प्यार के धुन, मतलब तुम्हारे दिव्यदर्शन के लिए तुम्हारे मंदिर आ रहे हैं बाबा होत अच्छी बात है मैंने तुझे अद्भुत है, महाद्भुत, मैंने तुझे चुन बिया, तू भी मुझे चुन-चुन-चुन अर्थात, ओ बाबा, हम सब जिस तरह से आपको बानते हैं, उसी तरह से आप भी अमें मान लीजिए बाबा यही इस गानिकार्थ है, इस पार्ट का परमार्थ है, बेवकुप बना रहा है, शुरू करो भजन कोई भी देखेगा, तो यही काएगा, बिल्कुल अजन्ता की मू रथ हो तू जानती हूँ, सब कुछ जानती हूँ, एक बाद बोलो, बोलो, प्यार से समझा रही हूँ, समझ जाओ, परना मुझे समझाने के दूस्ते तरीके भी आदे, बोलती हो तो लगता फूल खिल गए, यह नहीं सुद्रिगा, क्या आवा बेबी तुम्हें, मुझे चीक आ रही ह आच्छी खाया, कलखासी आएगी, आगले दिन टेंगु हुआ, मलेरिया हुआ, तो दादी मुझे मार डालेगी, तीन लोग जा रहे हैं, दो लोग ही वापस नहीं आने चाहिए, अबर आक्टिंग कारो, तुम नहीं समझोगी, ओतारम जी, ओतारम जी, तमीची मेरी बात स क्या, डाक्टर, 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 पेशेंट कान है, मेरी बेबी पेशेंट है, बिचारी छीक रही है, कुछ करो ना, डाक्टर, तुझे है बेबी को, बेबी को, ऐसे क्या देख रहा है, आप डाक्टरों इस बात कमझे यकीन नहीं हो रहा, चलो यकीन दिल अच्छै अच्छै यह डॉक्टर है ऐसे लोग गलत नशे में चूर रहते हैं और कोई काम धंदा नहीं होता पटा है इन्हें क्या कहा जाता है घर की नाम क्या है मत भूलो अरे बूल ना डॉक्टर साथ तुम्हारा नाम पूछ रहे हैं ना सावेत्री सावेत्री गाउ कौन सा डॉक्टर तुम्हें गाउं से क्या लेना देना हमारे गाउं में कोल रहे है बाजु के गाउं में टेंगू है तुम्हारे गाउं में क्या पता करना लॉजिक ह तो मारने वाली थी आप तो हाथ पकड़ने वाला आओं जाज की करींगा पर लंबी सास लो छोड़ दो पर से लो पर छोड़ दो यह डॉक्टर यह ट्रीट्मेंट नहीं लग रहा है योगा लग रहा है योगा ची तु अपने मूँ बनकर उन्हें अपना काम करने दे प्रॉब्लम नहीं है मौसम बदला है इसलिए सर्दी हुई है टैबलेट ले लेगी तो ठीक हो जाएगी टर्की डॉक्टर साहब आजकर मुझे भी जरा भूख नहीं लग रही जा हो सकता है अरे अभी एक किलो एपल खाया तो फिर तुम्हीं बताओ भूख कैसे लगेगी बपास बनकर दादी कहां है उसे निन की गुली खिला कर ऊपर सुला दिया हूँ मैडम को बैटने के लिए जगह दे तैंक यू सर बेबी तुम्हें एसी कोछ नहीं दिखा क्या यह मेरे गरीब बॉस की रईस बेटी है कांची वरम है नहीं धर्मा पूरम तुम्हानी अभी अभी शादी हुई है अगर और थोड़ी देर होती तो मेरी शादी दूसरे के साथ हो जादी यानि यह तुम्हें उठाकर लेकर आया है ओ मेडम चोर उठाते हैं लवर भगाते हैं तो इन्होंने चोर से प्यार किया यह कौन है जो एसी बाते कर रहे है वो जिसके दिमाग में भूसा भरा हुआ है सावी बेबी कॉंप्लेंट करेगा चुपने ना सत्ती में का लोगों मैंने सोचा नहीं था कि उसके थिंकिंग ऐसी होगी तुम पर भरोसा करके आई है तुद तुम इतने चीप क्यों सोच रहे हो ओहो सोचने जरूरी है तुम एक ही हो या तुम्हारी और भी बेन है एक चोटी बेन है लेकिन मुझे फुल सपोर्ट करती है उस नहीं मुझे भ पापड भी बेलने पड़ेंगे ज्यादा पापड मत पेलो भाग चाओ यहांसे अब भी ज्यादा देर नहीं होई है किसका फोन है मेरे डैड तू ठालो उठाया तो मुझे मार ढालेंगे वह मुझे ढूंड रहे होंगी मुझे बहुत टेंशन हो रही है वाश्रूम का है उठर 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 हलो आपकी बेटी शिड़ी जाने वाली ट्रेन के एस्टू कोच में है रात को कामा रेड़ी में ट्रेन रुकेगी आप अपने आद्मियू को भेज़ दीजिए यह तुमने बहुत अचा क्या बेबी कामानोदी वैलड़े स्टिशन रिभियता अगले दोरी कामानुपी रेलबे स्टिशन इस को कामानोदी राल्भे स्टिश्युörtनि मैं बादोत कीवितोंने बहुत व्याद रिएमस Сथा नंगर शिर्ड़ी एकश्पृस्प्रेरन परतर है भालिए यहां पर है वो चल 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 तेक्ट यूज कि उसके आदमी है या पर चोर और फूल लड़की पांगी वे पीछे देखा साथ नमर पर यहां भी नहीं है वो दोनों देखो भाब रहे हैं चल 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 बेबी कम फास्ट कम फास्ट बेबी कहां पर जा रहे हो तुम लोग पता चलते ही तुम्हें बता देंगे बोस्ट थैंक्यू बात में बोलना अभी चलो कम बेबी कम फास्ट चलती भागो अब जा रहे हो इदर आओ चलो चलो उस गाड़ी में चलो अभी थोड़ी देपे रवाना होने चलो अब फास्ट अब जिकल कि वो अपनी जगाबर पैट जाए जलो निकल आपनी जगाबर पैट जाए चलो एक काम को हो गया प्रेंट चली गई अब मैं क्या करो यह लोग मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं वाई आइटम को देख मस्त है ना बिलकुल मस्त साही बापा मेरी रक्षा करो रक्षा करो साही बापा कहा वटा क्रीव अंदर बैटो आजाओ अले बापा तुम मेरे लिए लोट रहे है जल्दी से आजाओ आज़े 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 यह लोग भक्ती वाला काना नहीं का रहे भक्तों को डराने वाला काना का रहे आज अए बेबी उठो बेबी कहा है बुट्टी तो यहीं पर है इडली गर्मा करें करें इडली बड़ा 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 नुसा तुसा तुसा करें अरे हटो बाबा जी आपने हमारे बेबी को देखा बेबी को छोड़ो बाबा का गाना सुनो कान के नीचे बढ़ाऊँगा अरे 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 सारी समझ गया उस हीरो नहीं कुछ किया होगा आतारम जी आतारम जी आतारम बेबी नहीं दिख रही है आपने अपना सर क्यों पकड़ रखा है हमारी बेबी कहा है आपका भांजा भी नहीं दिख रहा है और वो दोनों लवर्ज भी गायव है अरे सती सावेत्री को जगा दे अभी दादी की नीद खुल गई अरे तू शौक पर शौक बंते मैं मर जाओंगा यार अगर तू नहीं मरेगा तो महीं तुम्हें मार दूगा बेवी नहीं मिली तो एजटी नास्ताली खार creep करारी अब भापने अब तुबी दीर में साइब मुझे फोन करें है अब मैं क्या करूब bore करना चाहिए ना फोन करना चाहिए उनकरो स्टिकर में डालो कर तो राओ ना यह तो दुस्ती लड़की है, अपनी girlfriend को फोन लगाया क्या, अरे customer क्या रहा यार, वो कौन है, कोई don है क्या, वो network में नहीं है, यह कह रही है, network में नहीं होंगे, तो work out कर रहे होंगे, तो खाम खाम मुझे टेंशन मत दे, जब तक उनका फोन नहीं आदा, तब तक वेट कर, समझा, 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 किसे बात कर रहा है, सामित्री को जगाया या नहीं, सारा काम बकी है, समझ गया, अच्छी तरह समझ गया, सब समझ गया, मैं, बढ़ा नहीं क्यों हो गया, गंगा का गाना बजाना, बंद क्यों हो गया, क्या कहा तुने, गंगा का गाना बजाना, जोजिता अधमता नाराये दिनस्वयम तुयासे नग्रफिताम कुराण अधिना मच्छे माच्छ अरे यह क्या लोकेशन चेंज हो गई अरे बाप्रे यह क्या यहां तो कार का शेप भी चेंज हो गया कौन आरे तुम लोग और मुझे कहा लेकर आ गई है अंदर लेडीज भी मोजूद है यह का तुम्हारा फैमिली विजनस है और यह कौन इसकी शकल पर चोड लिखा हुआ है सर वो एक्चुली ऐसा हुआ कि ऐसा हुआ वैसा हुआ वह भूल जा अब क्या होगा वो मैं बताता हूं जानते हो इसके लिए तुम कितरे सालों के लिए जेल जाओगे हम जेल के साल काउंट नहीं करते हैं सेकेंड्स और मिनिट्स काउंट करते हैं हाँ सही कहा ग्यारा बच कर 57 मिनर और 650 किलोमेटर दो रातें बिना नीद के मैं आप ही को तो ढूंड रहा हूं मुझे क्यों ढूंड रहा हूं अभी भी नहीं समझे क्या अरे रोमियों ने भी जूलेट कौ इतने प्यार से इतनी बार नहीं बोला होगा जतनी बार तु बार बारас मुझे प्यार से बोला रहा है ये बात तब की है जब की द्रत nagu पर यूक चल रहा था और तब मुझे आप इने भढ़गाया थ Latne के लिए अब आपको समझ में आया कि नहीं इस पोस को क्या समझू भाई आप साक्षात कृष्ण है मैं कृष्णा अगर मैं कृष्णा हूँ तो तू क्या अर्जुन है मेरे भाई चलिए आखिरकार आपने मुझे पहचान लिया जय क्रिष्णा मुकुंद मुरारी तेरे हिसाब से मैं क्रिष्णा हूँ और तू अर्जुन है पर इस बात का सुबूत क्या जरा वो तो बता इस कार के अंदर वो मूर्ती है न आ मोर पंक और क्रिष्ण की मूर्ती कौन सा गान अर्डोलू बचे बचे आडोलू बचे पहले तो मुझे तुम्हारी बात पर बिल्कुल भी एकिन नहीं हो रहा था लेकिन जब मैंने खुद के अंदर जाक कर देखा तो मुझे क्रिष्ण नजर आया मैं क्रिष्ण हूँ ओके तुम अर्जुन हो ओके पर यह लड़किया क बेभी फुस्ते शशी रेखा बेभी तुम चुप बैठो मैं पान्दमों के पक्ष में हूँ तुर अर्जुन अब बताओ कि कौन से कारी संपन करना है आपको नहीं पता है क्या शशी रेखा की शादी तो फिर देर किस बात की चलो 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 चलते है यह वो मेरी सार्थी सीटा है मैं क्रिछना हूँ तो सच में क्रेक्टर में गुझ गया हूँ जो हूँ बेभी कृष्टा का मतलब यु बिन अटफलूट गाय नो यहाँ फलूट गाया यह तो अधाई प्रण ब्रिंदा वन, इस्द्समी क्रिष्टा अँभाव आम सव एक्साइटे कह क मुझे का सेलफी विद्यू साओ बेबी, क्या कर रही हो, बेबी? डरने की जरूत नहीं है, मैं रत का सार्थी हूँ सुनो, अर्जुन, तुमने जो कहा, वो बिल्कुल सच तो है न? अभी भी, तुम्हें कुई शंका है क्या? इसका मतलब गीता पाट मैंने किया था, पर मुझे भागवद गीता का एक विश्रुक याद क्यों नहीं आ रहा है? पहले तुम्हें याद आगा कि तुम क्रिष्ण हो, इसके बाद तुम्हें भागवद गीता याद आगी लॉजिक है भाई, आएम क्रिष्णा, तुम्हारा बड़ा भाई क्या कर रहा है? वो कौन है? अरे बोई, जो पत्ते खेलता है, जुआ खेलता है, धर्मराज आजकल मेरे टच्में नहीं है वो क्या कहा, उसने तुम्हें बड़े भाई के प्यार दिया, और तुम उसे भूल गे, अपने बड़े भाई धर्मराज को अर्चन कोई हमारी गाड़ी को फॉलो कर रहा है, कौन फॉलो कर रहा है? तो यह हमारे जान पचान वाले हैं, गाड़ी साइड करके इनसे बात करते हैं ना, यह बात नहीं करेंगे, शेशी रेखा का चीन हरल कर लेंगे तुम टेंशन मतलो किसने भेज़े तुम लगो को? तेरी दो, बेबी, पहले ही ने भेजने वालों को मारना चाहिए, बेबी लिस्किल देम बेबी, लिस्किल देम बेबी तुम अपनी कब्रे खुदखुदने की बात कर रहे हो अर्चुन, उसका दिमाग ठिकाने पर नहीं लगता है, रैस ड्राइविक कर रहा है, वो मेरी कार गो टेक करने जा रहा है, ऐसे में मैं ड्राइव नहीं कर सकता भाई कुछ तो करो स्वामी, इसने मुझे उठा के इधर कर दिया और मेरी ड्राइविक जीट पे खुद बैट गया, तो मेरा थोड़ा सा इगो हट हो गया, अब मैं कुछ नहीं कर सकता, I'm sorry अगर भगवान कृष्ण को ऐसे सताओगे, तो कुछ भी नहीं होगा कृष्ण जी सीट बेट बाल दो जाए अब ही लो आगा बोस क्या आइडिया लगा है बोस अभी तो क्यों नहीं आया, साब फोन कर रहे है मुझे गाड़ी मिस हो गई होगी, कल तक तो नहीं आएगा एक बार तो बोलो उनसे कि ठीक से गाना गाएगा बेबी, यह क्या है बेबी? जो तुम्हें काटे वो मच्छर है बेबी तुम्हारे पिताजी की वज़े से देखो आज हमारी कैसी हालत हो गए है बेबी यह सोची ऐसे क्या देख रही हो? मेरी दीदी ने मुझे पहले ही बताया था कि मुझे तुम जैसा एक लड़का मिलेगा तुम्हारी दीदी कुंडली देखती है? नहीं जी, श्राब दीती है तुम्हें पता है? मेरी दादी हमेशा कहती रहती है कि कभी किसी के फटे में हाथ नहीं डालना चाहिए मैंने ही नहीं सुना पेकार में उन्हें फोन करके बता दिया मैं जानता हूँ तो क्या वो भी ये बात जानते हैं? उन्हें नहीं बताया तुम अच्छे इंसान हो तुम्हें अपनी शादी में बलाऊंगी मुझे अच्छा इंसान बोलके शादी किसी और से लेकिन उन लोगों ने तो तुम से मदद नहीं मांगी तुपर तुम ने क्यों मदद की? मदद पूछ कर नहीं करनी चाहिए जरूरत देख कर करनी चाहिए क्योंकि जिन्हें सच में जरूरत होती ही मदद की वो मांगते रही है बढ़िया है बहुत बढ़िया वैसे तुम काम धंदा क्या करते हो ट्रेन में बेकाल में घुमने के अलावा मुझे दुनिया देखना पसंद है इसलिए घुमता रहता हूं मुझे जिन्दीगी से महबत है इसलिए मेडिसन की पड़ाई कि हसने की वज़ा नहीं ढूंटा और गुस्से के लिए वज़ा नहीं मिलती कल के बारे में ज्यादा सूचते नहीं क्योंकि मैं जानता हूं कल जो होना है वो होकर ही रहेगा हूं कि कैसा होटल है कैसी सर्विस है क्यों क्या हुआ दोसा जल गया है भाई अरे इसके बिल में सौर रुपया ज्यादा जोड़ना अच्छा तुम है इसके बिल में हजार रुपया जोड़ उठाई से बाबू टू यह सम ओट्स और कि बिना कुछ खाया है नोट-वट की बात क्यों कर रही है बेभी क्या उल्टी सीधिये बात कर रहा है दूंक्या एक है यह थाने की बात कर रहा है इसके बिल में पांच्छ रुपय जोड़ते ज़रा सुनो तो मित्र यह पांच्स का फाइन क्यों इगो मेरा एगो हट होता इनको देखके समझ में नहीं आ रहा है, जरा इनकी बनावट तो देखो, जैसे शादी के मंडब से इसे भगा कर ये लंगूर लेकर आए है, अभी तुम लोग यहाँ से जब जाओगे, तो यहाँ पर बड़ा सा गुंडा गाएगा, वो सारे टेबल कुर्सी तोड़ देगा उसका बिल कौन भरेगा, छे, यह प्लेस और इसका फेस दोनों पसंद नहीं है मुझे, चलें यहाँ से, लुको, वो गुंडा पाटी यहाँ कर पूछे कि तुम लोग कहा गए तो मैं बता दू क्या, तो फिर बैठो न, बैठो, अरे यह उटकर के फिर बैठा, इसके बिल उसके रुपया जोड़ दो, तुम्हें क्या चाहिए, मक्खन, अपनी शाकल देखिए जो मक्खन मांग रहा है तु, अर्जुन, लगता है इन लोग को पता चलिया कि मैं क्रिष्ण हूँ, इसलिए यो लोग भी क्रिष्ण स्पेशल का आना बजा रहे हैं, तो फिर इंजॉय करो क्रिष्ण, हाँ, बॉस, हमें कोई रास्ता बताओ बॉस, इसके बाप के गुंडे फिर से आ गए तो, जब प्यार किया तो तुने मुझे से पर्मिशन ली थी क्या जोब सॉलूशन मांग रहा है, अरे, तुम्हारा मुझे ट्रेन में चड़ाने का इरादा है या नहीं, मुझे ना पाकर मेरी दादी कितना टेंशन ले रही होगी, जानते हो, ट्रेन से तुम अकेली नहीं उत् अर्जुन, इस सुदामा को बता दू कि इसके ढावे में कौन है, यह क्या अर्जुन है, तब तो तुम जरूर कृष्ण होगे, मेतर, तुम उझसे आरे करके नहीं बोलोगे, यह आरे बोलने के लिए मना कर रहे है, पांच हाजार रुपे जोड़ते, पांच हाजार, हमें कृष्ण, अर्जुन, इन लोगों को तो मैं समबालता हूँ, कार कमरत रिपेर हो रहा है, तो आप क्या करेंगे, मेरे बारे में चिंता मत करो, अर्जुन, इस पेर को तुम समभालो, रिपेर को मैं समबालता हूँ, थांक ये, कृश्णा, आर्जा, बेभी, आजा भई, य लोग इसके दर्शन करने आते हैं यही वह मंदिर है जैसे बताया वैसा नहीं है ठीक है तो ती नजार कम करता हूं लवी बेबी शरम करो इन लोगों नहीं तो मंदिर तक को नहीं तुम आओ ना बेबी यह सुनो फाइन मास्टर यहां पर नए कपड़े मिलेंगे क्या क्या ब हुआ है मुड करें कर दो प्रेम करें करिम करता करता क्यां हमारा यह रीवनासे में कि ने वर्ण। दसकार मोलेते हैं तो तक है यहा हाँ है राज प्रिदी संटπαता कत्या करा रज़गत है एससी अटे करेता करता कर्फो तुम मुश्बसास से वा रिकम है कि विए रहता हूं है उदर तेखो बड़ा लगता है इसके बड़ा बील फाड़ूगा इने अंदर लेकर जा तो मेरा बील कॉन फड़ेगा इनने अंदर लेकर जा अब समझगी है चलो वच्चा लोग अंदर चलो जाकर ले आओ उसे तुम्हारे लिए क्या पंच डालाग मारू अंकल ने तुम्हें चिकन मटन का लालज दिया और तुम्हें यहां चले आए बॉटम लाइन यह है कि मैं तुम्हारी पिटाई करूँगा और वो लोग शादी करेंगे अब तुम्हारे लिए क्यां going states होना ही चाहिए होना ही चाहिए क्रिशचन जी का जनम दिन ace ता उनका प्रोग्राम आषिचाए उनके जनम दिन पर उनका गाना सुनेगे शोटे गाना सुनने के बाद ही जोशा और फाइट करने में बहुत मज़ा आएगा वालियूम थोड़ा बढ़ा दे हाई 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 मधू, मधू, छोड़ो मज़े मधू, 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 मधू इन सबसे तो निपट लिया लेकिन आगे पूरी फॉज आ रही है क्या रहे पूरे गाउ को उठा के लिया आया क्या इन लोग को तो मैनेज कर लिया लेकिन इतने सारे लोग को मैनेज कैसे करेंगा भाई अप्रोन अटूम तुम्हें क्या लगा था कि मैं वापस नहीं आओंगा कमान चलो जल्दी वेटो कारी में चलो प्रोटे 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 व्याइटो कहीं आओंगा ड्योटूम्हें आओंपथर बीजर्स नहीं रेकितिए अप्रोटे सावित्री लगता है अभी मुझे प्रिपोस करेगा बोलो, आखिर बोल ही दो मुझे पता है तुम क्या बोलने वाले हो अभी तक जो भी कुछ हुआ वो प्यार था तो शादी भी होगी यही सोच रही हो न लेकिन हमारा ऐसा कुछ नहीं होने वाला मैं सब जानती हूँ सावित्री, वो अलग है, हम लोग अलग है देखो मिस्टर, तुम शायद अलग होगे मैं बिल्कुल नहीं हूँ घरवालों ने जिसे पसंद किया है, उसी से शादी कर लोगी नहीं तो क्या, किसी अंजान इंसान से शादी करना सही नहीं है मैं उनलोगों की बात नहीं कर रहा हूँ तुम्हारी बात कर रहा हूँ, तुम क्या करोगी देखो मेरा पीछा छोड़ दो, मेरी शादी पहले ही फिक्स हो चुकी है कट कर रहा है यार, और एक पर करो प्लीज नहीं बताया, तुझ जिन्दगी भर अफसोस रहेगा तुम्हें जवाब देना होगा, मैं तुम्हें कैसा लगता हूँ तुम अच्छे लगते हो, लेकिन एक दोस से ज्यादा कुछ भी नहीं सावित्री दो मिनिट में ट्रेन आ रही है अगर मैं तुम्हें पसंद हूँ तो बोलो, दादी के सामने मंगल सुत्र बांदूगा यही कर सकते हो तुम, पर ऐसे प्लाटफॉर्म में मंदिर में ऐसी भाग कर शादी मुझे नहीं करनी अरो फिर से कड कर दिया, फिर से एक बार करो तुम्हारे घरवालों से आकर बात करता हूँ, वो चलेगा देखो, मेरी शादी मत तोड़ो ट्रेन आ चुके सावित्री, आखरी बार पूछ रहा हूँ मैं मेरा आखरी बार भी जबाब वही है है, क्या प्राव्लम है, स्टेशन पर कड़ाओ हलो, मैं अंकल बोल रहा हूँ, बेटी दो दिनों में लौट रही है एंगेजमेंट फिक्स करनी है, अपनी मा के साथ आ जाते तो बहुत अच्छा रहता है अंकल, मुझसे तीन मीटर दूर एक लड़की खड़ी है उससे तीन दिन पहले ही मैं मिला हूँ, और उससे मैं प्यार करता हूँ ये बात उसके अलावा सब को समझ में आ गई है इस सिलसले में बात करके आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे है अपनी बेटी के लिए कोई और रिष्टा ढून लीजे और मेरी माँ को भी ये बात बता दीजिए जब तक मैं इस पागल लड़की को समझानी की कुशिश कर रहा हूँ तब तक मुझे फोन मत कीजिए उन्होंने क्या कहा? उसे ये शादी मन्जूर नहीं है कह रहा है किसी दूसरी लड़की से प्यार करता है हमेशा सोचा था कि तू मुझे पसाएगा लेकिन इस बार तू ही पस गया बहुत मसा रहा हूँ ये फोटो पहले ही नहीं दिखा सकती थी मा तुझे कैं ये मजाक लगता है पहले तो तू हमसे जबरदस्ती करके उनसे बात करने को कहता है रिष्टा तुडवाता है और अब अचानक बात करने को कह रहा है तुझे जो कनाहे कर ये कुछ नहीं कर पाएगा तुझे पहले इसका साथ चोड़ना चाहिए बेलकुल सही कह गई वो तुम लोग राय का पहाड मत बनाओ चार दिन रुका होता तो हमारी भी शादी हो जाती है तो ऐसे मुझे भरोसा है वो मुझे से प्यार करती है इस वक्त भी वो मेरी बारे में सोच रही होगी उसकी तो जिसने रिष्टा ठुक रहा है एनर्जी तो अपना ही वेस्ट होता है हम लोग ही फील कर रहे है या बहार उन लोगों को भी कुछ फील हो रहा है अरे एक गया तो सो आ जाएंगे जाकर फिर से दूसरा रिष्टा ढूंडो ऐसे बैठने से कुछ नहीं होने वाला अगर सब कुछ सही रहता तो आज इंगेजमेंट होने वाला था लेकिन आज माहौल ही कुछ और है उससे कुछ गलती नहीं हुई है फिर वी अंदर जाकर बैठी है लगता है मुझसे ही कुछ जल्दबाजी हो गई आपकी क्या गलती है भाईया मैंने ही आपसे जल्दबाजी कराई आप रामलक्ष्मन का प्यार बाद में अब आगे क्या करना है ये सोची भाईया आप लोग इतना टेंशन क्यों ले रहे हैं हाखिर हुआ क्या रिष्टा ही टूटा है ना अपना सेंटिमेंट तो नहीं टूटा ना अपनी सावित्री का राजकुमार को यह और होगा हो सकता है इस समय हमारे सामने ही हो लेकिन हम लोग उसे देखनी पा रहे हो हो सकता है हमारे आस पडोस में ही कोई हो हाँ भाईया इनके बातों से मुझे कुछ याद आया यूएस में मैं रिष्टे की बात कर सकती हूँ वो भी हमारी सावित्री के जैसे ही भारती संस्कारों वानी लड़की ढून रहे है सावित्री उनके लिए बिल्गुल सही रहेगी देखो एक बार मुझसे पहले गलती हो चुकी है मैं उसे दोराना नहीं चाहता अब बिल्कुल सब्सक्राइब ऐसा कुछ नहीं है भाईया हम उन्हें अच्छी तरह से जानते हैं तेरी तो इसमें गलत क्या है भाईया बोलतो रहे है ना अच्छा रिष्टा है हमें फिर से रिष्टा डोडना ही है तो फिर यहीं क्यों नहीं बेटी गायत्त्री हाँ पापा यह बात एक बार जाकर बहन को बता दो सोचा था क्या क्या हो गया बेचारी ये बुल-बुल फस गई बहुत अच्छा हुआ ना तुम्हें एक बात बताओ कि आगे क्या हो रहा है सून रहे सत्थी अबैबी इनकी भविश्वानी हमें नहीं सुननी है बोल दो इने तुम्हारी भविश्वानी हमें नहीं चाहिए तेरे लिए फिर से रिष्टा गूंढ रहे है अमुर्दी कस बताओ ना तु बहुत जल्दी उड़कर जाने वाली है पहली बार आया वो रिष्टा बस का था ये रिष्टा तो एर बस का है उड़ो उड़ो कहां तक उड़ेगी मैं भी देखती हूँ मेरी प्यारी प्यादी हो रही है जब तक मैं इस पागल लड़की को समझाने की कुशिश कर रहा हूँ तब तक मुझे फोल मत कीजिए बेबी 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 ये सत्ती रिष्टा भी तोड़ दिया ऐसा सपना आया उस सपने को छोड़ो वह रिष्टा बाहर बैठा हुआ है अरे बापने वह यहां क्यों आया चल चल कर देख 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 सर मुझसे एक चोटी सी गलती हो गई गलती हो गई कृष्टा जो गलती मैंने किये गुस्सा अना जायज है लेकिन भूलने के लायक भी है सर आपके साथ दो बात कर नहीं है बोल पहली बात मैंने आपसे कहा था ने कि मैं एक लड़की से प्यार करता हूँ वो कोई और नहीं आपकी की बेटी है मेरी बेटी का जब रिष्टा पहली बार आया था तो तुम मुझे अच्छे लगे थे डॉक्टर हो सोच अच्छी बात है यहां तुमारी खेती भी हम ही देखते है प्रहचान का रिष्टा है यह सोच कर खुशी हुई थी लेकिन तुमसे बात करने के बाद तुम मुझे पसंद नहीं आया किसी लड़की के घरवालों से कहना कि आपकी बेटी मुझे पसंद नहीं आई यह हिम्मत की बात है मेरे घर में आने वाले महमान से इस तरह से बात की जाती है यह संसकार मुझे है अगर मुझे हिम्मत नहीं दिखा तो चलेगा लेकिन संसकार ना हो तो नहीं चलेगा सर आपका मुझे पर गुसा करना जायज है लेकिन मेरा प्यार भी उतना ही सच्चा है सर मुझे आपसे पूरी उमीद है आप मुझे माफ कर देंगे अगर वो तीन मीटर की दूरी वाली लड़की मेरी बेटी न होती तो तुम यहां आते नहीं बर्खुरदार मुझे उमीद है तुम्हें जवाब मिल गया होगा तुम जा सकते हो सर दूसरी बात हमारी खेती आप ही समालते थे न मैं चाह रहा हूँ वापस हमें दे दे यह बात तुम से नहीं करेंगे तुमारे घर के बड़ों से करेंगे इसलिए मैं अपने मामा को लाया हूँ हाँ वो मैं कह रहा था कि वो खेती अगर हम लोटा देते तो कृष्णा इनकी मांग नाजाइज नहीं है हाँ पर वक्त थोड़ा गलत है जाकर इनी खेती दिखा दो ठेक है भी यह क्या क्या रहा है खेत के बारे में बात कर रहा है तुमसे शादी करके लगता है दहज में खेत मांगेगा वो मुझे पता है तुखेत के लिए यहा नहीं है तेरी आखों में देखता है कि तेरा मकसद कुछ और है सावित्री के लिए दूसरा विष्टा देख लिया है सावित्री हमारे घर के इज़त है भाईया के इज़त है और उसे बचाने के लिए मैं कोई भी कसर नहीं छोड़ता क्रिश्णा जी आप इतना वजन मत उठाईए कमर दुखने लगेगी मेरे फैसले आपकी तरह बीच पर नहीं लटकते कन्फर्म होते हैं इस पार कि अस पार एक महिने में खेती का कम पूरा हो जाएगा तुम्हारे खेत तुम्हें वापस मिल जाएगे तुम्हें चाहे जरूरत हो या ना हो या नजर मता ना अच्छे से स्टेडी के आया मैंने कमजोरी भाब चुका हो बात तो बन कर रहेगी कैसे भी गोने उठा के ले चला भांजे ये खेती क्या है शादी क्या है वो लड़की क्या है लो आ गई तुम अच्छे खेत देखने के लिए आया हो क्या सोच रही हूँ मैं तुम्हारे लिए आया हूँ तुम से शादी की तो खेती दहज में मिलेगी पहले खेती हासिल करूँगा फिर तुम्हें दहज में लूँगा ज्यादा मजो जो मेरे बारे में मैं न्यू यॉक या पैरिस में जाकर रामा राव के साथ सेटल होने वाली हूँ तो फिर इस गदे को अफरिका में छोड़ दो शनी चूड़ जाएगा सावी बेबी बोले देना सत्ती इंकार किया इसलिए दुखी हो गए हैं ज्यादा कुछ कहा तो सह नहीं पाएगा इतने करीब से देखोगी तो रोप नहीं पहोगी जाओ पुछ से दूर जाओ जी यासे चल सत्ती अरे वाग क्या बलखा रही है मामा चलो एक छोटा सा काम है मामा अब कौन सा काम बागी है शुक्र अभी सरवच्च शिखर पर बैठा है तो भी अपना काम नहीं हो रहा है अपने काम को जो रुकवा रहा है कौन है वो यह तु कहा लेकिया गया अब गजाता कामा ना बखा तक कर दियुक्र पापागा दुस्कू तुड़े ऐसा लगते है अंदर कोई पूजा हो रही है थुड़ा एक्स्ट्रे प्रसाद दूंगा सुन यहां पर विश्वास राव कौन है तक जाता कमाना बखा तक कर दियुक्र पापागा दुस्कू तुड़े घर में आउरत नहीं फिर भी दिया जला हुआ है रंगोली बनी हुई यह पूजा हो रही है बरी दो पहरी में तू इतना बेवकूफ है क्या आकर यहां हो क्या रहा है यह बात पूछने का अधिकार सिर्फ हमें है दो दिन पहले तुम्हारे आदमियों को पट्टी लगी थी उन्होंने आके बताया होगा कि उस लड़की के साथ एक लड़का था वो मैं हूँ जून आट को सावित्री यहां से निकली वो अकेली नहीं थी छह साथ लोग थे साथ में रोड पर जब पहुंची तो बढ़कर लोग दस हो गए रावे पर पहुंची तो बीस लोग हो गए थे और मंदिर तक पहुंचते पहुंचते पचास सुन ट्रेन में फालो किया छोड़ दिया कार से फालो किया माफ कर दिया लेकिन जब मंदिर के पास आये तब उन्हें नहीं छोड़ा हमारे बीच क्यों आये थे वो लोग तुम्हें कोई गलत फहमी है बेटा ये आज की कहानी नहीं है बीस साल पहले की कहानी है लोजी करी देखा जाए तो तुम बीच में आये हो कुंडली मिली है ये सोच कर लड़की को भागा करने जाना चाहते है आदम दुबारा अगर ये सोच अपने ख्याल में बिलाया तब बहुत बच्चता होगे कई बार बेजजग्ती होई पर बापू ने हार नहीं मानी उसी कुंडली के साथ साजीत है सावित्री पैदा होई साजीत्री जब छोटी थी तब से ही बापू की नजर उस पर थी बापू ने फियासला कर लिया कि साज्ट्री के कले में मंगल सुत्रपांध होना मेरी पतंग, मेरी पतंग मुझे लटा दीजे न, अंकल, अंकल, ये है तुम्हारे अंकल, ये लो बेटी, ले लो, थैंक यू, बहुत अच्छा करण लगा है बापु जी को, एकदम जवान दीख रहे हैं बापु अब तो, अब तुम ही बताओ, सावित्री के साथ, इनका शा करने दीजे, हम लोग ये हैं गलती से आगे हैं, चलो, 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 तुम ज़र सालेंट रहो, मैं ये लोग तो पागल है, मुझे इस वक्त यहां पर क्या करना चाहिए, है, बीस साल से शादी नहीं की, तो पेट में बुलबुले उठ रहे हैं और दिमाग में प्रडक्शन पे इतना जारा खर्च, ये अंकल का एडिया था, अगर गाउं से लेकर आए तो डाउट होगा, लेकिन अगर गाउं के बाहर से लेकर आए तो लख मिलेगा, इसलिए बिलकुल लास्ट मिनट में प्लाइन बना कर लड़कों को पीछे भीजा, ये सच बहत है, लास्ट मिनट में तदकाल में टिकेट बुक किया, पता है कितनी तकलीफ होती है, कॉंटेक्ट लगाना पड़ता है, सब समझ गया, तुझे, तेरे अंकल और इन्हें देखकर लगता है, कि यहां मेंटल हॉस्पिटल होना चाहिए था, लगता है, यही तुम्हारा ट्रीट उसे बुरा लगेगा, इतना मत्हस, सोच रहा था, इस गाउं में एक मिनट टाइम पास कैसे होगा, अच्छा वात तुम लोग मिल गए, माय डियर डिबोशनल बॉइस, तुम्हारी भावी तो वही रहेगी, लेकिन भाईया बदलने वाला है, है, होई, तेरे कहने का मतलब क्या है, बाइग्राउड म्यूजिक स्टार्ड बॉल य्युल सरे थे जया जी बॉल्ट शचेक हे बेबी बत्तमीज दे तुम्हे थपड मार दिया गाना भी तो गया इसने इस उमर में ये गाना नहीं गाएगा तो क्या सन्यासी बनेगा फिर भी वो विश्वराव कितनी खुशी से नाच रहा था देखा था तुम्हें उसका डांस मुझे नहीं देखना है आज मेरा भांजा जो करेगा उसके लिए सब हो जाएंगे ओतार फैन अइसा क्या मामा वांजे आई लव यू मामा वेटा तु उस रड़की से सच्चा प्यार करता है ना इमोस्नल दुनिया देखेगी तेरा प्यार ना खाली जाए तेरा वार मुझे पीने का शौके नहीं यह लाइट कैसे चली गई गाव में ऐसा ही होता है रात होते ही लाइट चली जाती है अच्छा वा लाइट चली गई अब चल मैं तेरी शादी करवाता हूं चले मैं भी अपनी ताकत दिखाता हूं हम लोग इतने बुरे हैं उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा तेरी भावी सोई होगी और सावित्री को मैंने नीन की गोली दे दिया है फिर उसत्ती का क्या अगर वो उठ गया तो वो गया खत्तम मुडर नहीं हात्या चा बॉइस मिलिट्री फॉर्मेशन केक लाया हूं बलून्स लाया हूं कैंडल्स लाया हूं इस्प्रे हमारे भाई का बड्डे है तो फिर हम लोग यहां पर क्या कर रहे हैं वह बाई के बड्डे में सिर्फ केक देंगे तो उन्हें थोड़े ही मजा आएगा गिफ्ट के वह कौन है मुझे तो अपना रिशी लगता है तो फिर यह लोग कोन है कहां अरे उसका रूम मांजे बगमान ने किया गर रौशान हम करता है अमलब नींद की गोली की बाद सिर्फ मुझे बताया पुरे गाउं को बताया है क्या हो मामा दावित्री सच में महान है वो ते भी है कैसे बता चला आज के जमाने में भी उस्ते इस गदे को घर में शुलाया है क्या गधा पिजय की दर आओ इधने में जादा ने पिता चल जाती है मजाएगा मैं इस गदे की सवारी गरूंगा देख मैं तेरी पर बैठने वाला हूं अगर तुने लाद मारी ना तो मैं तुझे मारूंगा अम्मा और तुझे मार्य क्यों निहां यह इस वक्त यहां क्या कर रहा है रे भागो और इशी को अकेलाने में टर लगाओगा इसलिए साथ में गुंडू को लाई आए तुझे तो आपे क्या कर रहे है तुझे पढ़ा दी और मेरा जला दिया क्या जल गया अए अच्छा हुआ इसमें देखा नहीं हम लोग आये हैं ये बात रिशी को मत बताना तो फिर ये मुझे टोपी दो मेरे पास तो एक ही टोपी है मैं तो फिर भी बताता है अरे अच्छा हुआ बालूंस छोड़ दिया हाँ भाई खुश होंगे अरे लो ये भी गया है है मेरी छोटी साथ्री मेरी क्यूट साथ्री है बस्पन से शादी का खेल खेल लई है हुआ हुआ है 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 इसके नहीं तीने मुझे चाटा क्यो मारा सावित्री कोई बात नहीं जाटा मारते वक्त ये गेर गया था फिर से पैना दू अरे इशोट नहीं घर रहे गया दूलती नहीं आपता हूं अरे प्रोप वाईकंदे का केक है क्या कर रहा है होई खतम करेगा है यह क्या क्या दूने है फालो में उन्हें सब बख सिखाते हैं किसको अर्ल एक्टिंग कर रहे हो नाटक बंद करो बताओ क्यों आयो वो क्या है कि कल हमारे भाई का बड़े है गाउं के बिग पीपल को बुलाने के लिए आया था बिग पीपल अब ही हो भाई बुलायो ना आउंगा अब मैं तीन तक गिनता हूं ठीक है अरे भाई आप लिए टीन आप काउवचा पोलाई यहा यहां यहां? driven मुण से इचकेगा ठीके हैं काउचा एटके का मुई षटक हैं पीतिकी कि अभाई ओर भाई यहां ten a Woah यहां रागने यहां ध। मैंने कहा थारा नहीं देखेगा तुझे क्या हुआ वे मेरी देया तुटूप गए कैसे तुम गायत्री ओ साजत्री की सिस्टर पी कर रहा हूं तो गलत में समझना तुमने डैडी से बात की तो तुम कैसे लड़के हो ये मैं समझ सकती हूं लेकिन वो नहीं समझेगी समझ ग मंदो करना है घर से भागने की हिम्मत आप में है लेकिन लड़का पस्तर नहीं तो ना बोलने की फिम्मत नहीं है लेकिन तुम्हें कुछे कैसे पता दिर किया है शादी करने के लिए हूँ इसका मतलब चोड़ना नहीं होता बलकि जानना होता क्यों इतना बरोसा मैं इसी बात कई बार कह चुका हूं कि मैं दिलो जान से उसे महबबत करता हूं और मेरी महबबत इसी भरोस उपटेंगी है इसके लावा और कुछ नहीं है वैसे तुम्हारी बैन है बहुत प्यारी हूं एनिवे थैंक्स फिर मिलेंगे कि उसके लिए तो अच्छा लड़का मिल गए है कि इस है बेभी बेभी है सथी हमारे घर में कुछ गडबर चल रहे है तुम्हें तो बस इतना ही पता है कल रात में और क्या-क्या होँ तुम्हें नहीं पता कीस गडबर करेंगे ऑ रात में वह रिशी और उसके दोस्त लोग बहुत गडबड किये प्रिश्य आया था उनकी बात छोड़ो जिससे तुम्हारी शादी होने वाली है उसने तुम्हें पसंद किया है अब अमिरका जाओगी है क्या हुआ मैं जाकर शादी के तेयारी करता हूं अरे वाह आप तो बहुत अच्छा केलते हैं रात में लोग ने इतनी धमा चोकड़ी बचाए कि क्या बता हुए तुने साइकल बहुत अची जलाई अची जाओ ना तुमसे बात कर रहा हूं आजाओ यर उन्हें बुलाने की क्या ज़रूत है आपने सामने बैठकर बात करेंगे तो पता चल जाएगा कि क्या है अधर क्यों खड़े हो आजाओ ना कल रात को जो हुआ तो उसे पता चल गया होगा अब क्या होगा बांजे लगता है हाथ पैर बांध कर मारेगा मुझे जुक्रम है चलो रात को तो यह भाग निकला था ना अब दे किसे कैसे गेरता हूं यह लोग क्या फुस्फुसा रहे हैं शाहिद तुम्हारी बारे में क्यों बुलाया ऐसे पत्ते खेलने के लिए बुलाया क्यों क्यों बात हो गई देखता हूं कितने बड़े खेला रिया अब यह नहीं तो कौन सा पता भेगू तुशी प्रहें कौन एसा नाटक मत करो कि तुम्हें पता ही नहीं है अच्छा तुम बोल रहे हो क्या कर रहे हो पापा के साथ पत्ते केलो मेरी बेटी है मेरी बेटी है पत्त तरी चात का बैदा मारो हां चोकर इसी की तो जरूरत थी आपका क्या अले सासुर्गी मेरा भी हो जाता था बेटा जोस्ट मिस तुमारे पास कौन से कार्ड आई थी रानी आई थी किसमत पाले हो गुरू मुझे तो लेकिन राजा की जुरू थी आपको राजा चाहिए लेकिन मुझे रानी चाहिए और आपसे मुझे में ज़्यादा ताकत है तुम्हें इतनी देर हो गई कहां रहे गए थे भाईया उसके साथ पत्ते क्यों खेल रहे थे क्यों क्या हुआ वो हमारा दुश्मन है क्या अरे कल को हमारी सावितरी की शादी होगी तो उसे कार्ड नहीं दोगे क्या तुम ऐसी बात नहीं है भाईया वो अगर अच्छा इंसान है तो मैं भी अच्छा हूं और अगर वो बुरा है तो मैं बहुत बुरा तुमने शो किया तो उसकी शकल देखने लाग थी तुछल दे इस दिन में हमारा कुछ काम नहीं है उस दिन चाटा मारा था उसके लिए माफे मांगने आई हो या जुमके के लिए थैंक्स कहने आई हो लगता है बारिश होने वाली है और कुछ बोलो मैं यहां आ रही हूं ये बात सत्ती को भी नहीं पता और आगे बोलो हिम्मत जुटा कर मैं तुमसे अकेले मिलने आई हूं इसके आगे मैं तो सब कुछ समझ रही हूं लेकिन तुम नहीं समझ रहे कि मेरी शादी होने वाली है तुम्हारे रहते मैं अपनी शादी पर ध्यान नहीं दे पा रही हूं तुम प्लीज यहां से चले जाओ मुझे नहीं तुम पर गुसा आ रहा है और नहीं तुम पर प्यार आ रहा है देखो बहतर होगा तुम मुझे सताना छोड़़ए लो यह लोग भी यहां पर आ गए पंडची मेरी छोटी बेटी की शादी है उसे की शादी का कार्ड है यहां पर रखकर जरा पूजा कर दीजे क्या हुआ इस सत्ती उसे देखना कल उसे कितना समझाया फिर भी केसे घूर रहा है कंट्रोल करो बेबी कंट्रोल मैंने पूजा कर ली है अब आप यह विवाह पत्र बाढ़ सकते हैं विवाह मंगल मैं हूँ अच्छी बात है कार्ट की वजी में तुन इँन्हें हरा था तो लगता बदला लेने वाले है शादी के पहला कर तुझे लेंवाले है क्या करूं उनके पास कार्ड लेने के लावा और कोई दूसरा चारा नहीं है के तुछ चुप करें जब देखो उल्टी बात सुनिए भाई सब पंडी जी ने पहला कार्ड किसी भगवान जैसे इंसान को देने के लिए कहा है इस गाउं के लिए तो आप ही भगवान जैसे आप से अच्छा भला और कौन मिलेगा दे दो बिटी शादी में आयेगा ज़रूर विए टाइम हो रहा है चलिए चलते हैं यहां सब्सक्राइब आहां चलो अरे रे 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 क्यों चाचा महरत देखके नहीं निकले थे अब मैं पूरी तरह रिलाक्स हो गया सावित्री की शादी का पहला कार्ट बाबू को मिलाए आपके होम हवन और पूजा ने अच्छा काम किया शादी में आना धूम मचाएंगे चोचो चाची मेरी मा इस सीडियोल को बहुत देखती थी मेरी भी बाई बंद करो वाकई यह हमारे लिए बेज़दी की बात है लेकिन आज तो मैं उससे आवश्य ही नाचना चाहूंगा अपनी महामंत्रों की शक्ती से ही ए अंकल क्या बोल रहे हो सुर्यास्त का वक्त हो चला है अब मुझे कोई भी नहीं रोक सकता है यह क्या बोल रहा है लंकिनी, शंकिनी, ढाकिनी यह सब इस वक्त मेरे कंट्रोल में है यह काली रात उसकी काल रात होगी और तुभारी स्वाग रात तुभारी सारी बलाएं अब मैं उसके हिस्से में डाल दूँगा तुभारी शादी होगी और उसकी ए अंकल, तुम क्या बात कर रहे हो और कहां के लिए चल दी है तो तीन बच कर बीस मिनट पर तुम तयार रहना मैं चलता हूँ ए अंकल, अब क्या करना है तुम सब उत्तर पूर्व दक्षचिंद दिशा में फैल जाओ ए अंकल, ठैली क्यों निकाल रहे हो अभी तक तुमने कुछ भी नहीं देखा है अब मैं तुम सब को दिखाऊंगा अपना असली रूल में कप करोगे? अंकल पागल हो गया है ए चलत, मैं कहां खड़ा रहूँगा? वहाँ जाओ नो भाई, वहाँ जेगा खाली है तुझा, मैं यहाँ खड़ा रहूँगा यहाँ पहले मैं आया था मेरी जेगा कब से करता है? चुछ जो अंकल, लगता है कोई है तुम सब जरो मत, वह हमारे लिए ही यहाँ आया है और दंकिनी और जंकिनी ए अंकल, वह हमारे साथ है या हमारे खिलाप है? वह तो हमें मार रहा है अंदेरा क्यों कर रखा है? चलो लाइट जलाओ भूत बनकर तु ही हमें डरा रहा है ना? क्या का? यार भूत बनकर हमें क्यों डरा रहा है? लंकिनी, संकिनी, डंकिनी यह अंकल के अंटिया है क्या? अरे रुको यार फाइट करने के लिए भी 10 मिनेट बाकी है मेरे लिए इतना काफी है अरे पोजिशन चेंज करने के लिए अंकल ने मना किया है यह तो बहुत अच्छी बात है कोई भी अपनी जगस ते हिल ना मत, पीछे मुणकर देख ना मत और मेरे पोलने तक मार ना मत बेकार की पूजा बंद कर, भाई पहले इसे मारो अरे रे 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 आठों देशाओं में वज़न अच्छा रखा है यह सब अंकल ने किया है बागी क्या हाल चाल है भाई थोड़ा बेक दोगे तो हाल चल ठीक हो जाएगी ब्रेक चाहिए तुमें ले दो मैं अच्छे से मारा ना मैं तुमसे कटी हूँ भाई शर्मा की औरा बता ना जस्टो के इतनी महनस से मारा हूं तुझे सब्सक्राइब गोड़ा थागा मंडी पाँचा सबजी मंडी सबजी मंडी बरफ पड़ी तो घोड़े को लगई ठंडी अबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब तु तो तो तार्जन की तरगार है मैं जंगल में पैदा हूआ था भाई महरत में कितना टाइम बाकी है भाई दो मिनट बाकी है भाई अभी मैं अकेला ही बच गया हूँ भाई भाई एक छोटा सा रिक्वेस्ट है भाई दो दिन हो गया भाई उस बुड़े ने खाना नहीं दिया थोड़ा आराम से मारना भाई फ्लीज भाई इस महिने में डिसका का मरन आ रहा है आज के दिन मुझे रह अक्षर वाले नाम के आदमी से बात नहीं करनी है अंकल रह अक्षर वाले नाम के आदमी से मैं बात नहीं कर सकता हूं अरे अंकल के चक्कर में हमें बहुत मार पड़ी भाई अगनी कोंड में आग लगाया इशान कोंड में खाली रखा दक्षीन कोर्ण में तुम्हें रखा यह भी वो हमें कंट्रोल में रख रहा है चारों तरफ से नव ग्रहों को आखिर में मैं भी अरे बाप रे मैं भी कुछ नहीं कर पा रहा हूं बापू तो ठीक है अब मैं उसे देखता हूँ क्या हुआ सर गाड़ी बंद पड़ गई क्या कहां जाना है परिशान मत हो मैंने अपने आदमी को भेजा है वो बस आता ही होगा गाड़ी रिपेर में बहुत टाइम लग जाएगा सर चलिए आजाईए चल पिशे बट सुनो, मेरा भाई आये तो उसे कह देना मैं स्टेशन गया हूँ ओ माई गॉड अई लव इंडिया अरे बेटा क्या कर रहे हो बैट जाओ गिर जाओगे तू कहीं आसपास हॉस्पिटल भी नहीं है बैट जाओ पनी अंकल, यह रॉल्वेस केरिंग यह क्या बेटा, अपने परिवार के साथ हाराम से कार में आना चाहिए था इस तरह ट्रेन में क्यों है? I love Indian culture मैं नेचर को बहुती करीब से देखना चाहता हूँ अची बात है, तो कैसी लगी यह जनी? बहुती बुरी अंकल, लाइफ में फिर कभी ऐसे ट्रेवल नहीं करूँ लाँ हाई ब्रो, तुम सावीत्री के ब्रदर हो ना? एक बाल और पूछ के देख लो, फिर देखो क्या होता है यह हमारा रिष्टेदार है, खेती का काम देखने के लिए खेती का काम यह तो बहुती जबरदस्त काम है तुम्हारा काम बहुती कमाल का है, एकड़म पीसफुल है, एकड़म स्मूध है, एकड़म, स्टाप! भैंस की फोटो क्यों ले रहे हो? मैं फुर्स पफलो पिक इंडिया, इंक्रेदिबल इंडिया यह तिपिकल इंडियान है ब्रो, आ लब यूर अटिटूद और रिविंग, वेरी सटल ब्रो, वेरी स्टाइट यूर नम्बर? वेरी ब्रो, वेरी स्टाइल पुल इंडिया आओ बेटा, कीपिंट अचा, बाई अरे बाफरे, मेरे दुलहे को तुमने घर तक ड्रॉप किया? कैसा है वो यह जाने के लिए फोन किया? शकल देखोगी तो डर जाओगी क्या कह रहे हो? बाकी सब तो बहुत आरिफ कर रहे है चुप करो, फोन रोको चालाक है, पागले समझ में नहीं आ रहा है मेरे को तो चालाक लगती है अब इतनी भी चालाक नहीं, मामा पता नहीं समझ क्यों नहीं रही कैसे भी करके अगर सावित्री के शादी तुझसे हो गई ना तो सच में मसा आ गाए बोली बाफी दूले की फैमिली आ चुकी है डैडी आप लोग को बुला रहे हैं भाईया को बोल दो बता देता हम भाई बेटी कृष्णा नहीं दिखाई दे रहा वो अपने परिवार को लेकर पहले मंदर गए है फिर यहां आए अच्छी बात नमस्कार नमस्कार जी नमस्कार यह मेरी पत्मी है नमस्ते और यह मेरी छोटी बेटी यह मेरी बड़ी बेटी और दमाती आपकी बेटी शिडी जाने वाली चेन केस्टू कोच भाए Saavitri नमस्ते प्रेभापन अजय अलो बेबी व्यू शिरुनिग अवे फ्रॉम उस जी उसने हमें पहचाना नहीं बेबी There's definitely something fishy baby. You mean fish curry? Stupid baby. Baby, अरे, जल्दी-जल्दी करो. Sati! गवरा क्यों नहीं हो तुम? Sati, वो लोग आये हैं. कौन? उस ट्रेन में भागने वाली जोड़ी. वो लोग यू आये हैं, उन्हें शादे काकट कि इसने दिया? वो लड़की दूले की बहन. उन्हों को हमारे बार में पता चल गया तो? क्या होगा? पिछली बार शीर्डी गय थे. इस बार काशी जाएंगे. उन्हों को पता चल जाएगा क्या? क्यों नहीं पता चलेगा? वो रिशी अभी फोन करके सब बता देगा. तुमारी शादी तोड़ने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है. रिशी ऐसा नहीं करेगा. क्या कहा? रिशी ऐसा नहीं करेगा. मैं उसके बारे में अच्छे से जानती हूँ. क्या हो रहा है बेबी? तुम उसके बारे में कुछ जादा ही सोच रही हो. यह पैगलपन छोड़ो उसे फोन करके बताओ कि वो इसके बारे में किसी को कुछ ने बता है. मेरा बहुत कम बाकी है, मैं जा रहा हूँ. सावित्री तुमारे भाई से शादी क्यों कर रही है? जबकि रिशी यहां मौझूद है, दोनों ने जबान पर ताला क्यों लगा रखा है? यह आखिर हो क्या रहा है बेबी? मैंने बूला था ना बेबी, सम्टिंग इस फिशी. लेट सी. हाज जोडने से अगर प्राब्लम सॉल्व हो जाती, तो मंदिर में इगर बना लेते सब. यहां हाज जोडने से अच्छा, उधर रिशी का पैर तोड़ दो. क्योंकि उसके कदम दिन पर ते दिन आगे बढ़ रहा है. जब मैंने तुम्हारी बेहन को छेड़ा था, तो तुमने मुझे बहुत मारा था. पर जब वो मारेगा, कोई निशान नहीं छोड़ेगा. आलात को पहले ही समाल लो. अभी समझ में आया ब्रो, वाई आई लाइक इंडियन कल्चर. मेरी बहन अमेरिका में पढ़ती हैं, इंडियन से शादी करती हैं, but I like you, no hard feelings. But Savitri, वो तो यहीं की लड़की है न, रिती रिवाज, फॉलो करती है वो. That is why I love इंडियन कल्चर. आप तो बहुत सिंसेटिव हैं जी. Do you know me? इसे पीने के बाद I know nobody. You are funny. Yes, funny. मज़ा आएगा. Boss, मेरे साले की बातों को छोड़िये, आप यहां पर क्या कर रहे हैं? It's my native place. छोटा सा काम था, इसलिए आया हूँ. किसका फोन था, bro? Girlfriend है क्या? I've been observing you. इन्होंने तो प्यार किया है, लेकिन उसे कहते क्या है, नहीं पता. But by God's grace, मेरी तो arrange marriage है. But please, bro, तुमारी love story बताओ ना. Love story. Come on, tell us, यार. उसके आखों में प्यार, बातों में गुस्सा. दोनों ही दिखता है मुझे. उसने तो इनकार कर दिया, लेकिन मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ. बस यह love story है. Boss, मेरी शादी को तुमने बचाया, तो क्या अपनी शादी को नहीं बचाओ? कितनी बार कॉल किया तुमें, उठाया क्यों नहीं? तुम क्या कर रहे हो, कहा हो, यह मुझे नहीं जानना. पर दस मिनिट में मुझे घर के पीछे मिलो. बाई. कितनी बाता है, यहां पर मच्छल नहीं है. Damoji, आप यहां कैसे? चोटे से सुर्जी, small party, fire between fields, come join us. मैंने, शुक्रिया, एक चोड़ा सा काम है. काम है, that is why I hate Indian mentality. हलो? सावेत्री कहा है? यहीं कहीं होगी, जी? तेरी आखों के सामने है के नहीं है? नहीं है. यह अभी तक आया क्यों नहीं? सावेत्री. शुकर है, मुझे ना तुमसे कुछ होचन बात करनी है. मैं मधु को पहले ही कह चुका हूँ. वो दूले को कुछ नहीं बताएगा. यह बात मुझे पहले से बता थी. इसलिए नहीं बुलाया है. मुझे बहुत डर लग रहा है. सावेत्री, मैं तुम्हारे सामने पी कर रहा हूँ. लेकिन क्या तुम्हें मुझे से डर लग रहा है? पर अंदर जो बैठा हो ना तुमसे शादी करने के लिए? उससे तुम्हें डर लग रहा है. यह ठीक नहीं है, सावेत्री. क्योंकि तुम जान पहचान वाले से शादी करनी चाहिए. अंजान के चक्कर में नहीं पढ़ना चाहिए. तुम इस तरह से बात करोगे न, तुम्हें यहां से चली जाओंगी. बात करो, सावेत्री. मुझे से नहीं. अपने दिल से बात करो. और देखो क्या जवा मिलता है. अगर तब भीन का रहा, तो हमेशा के लिए लोट जाओंगा. फिर कभी नहीं आओंगा. तुम हमेशा यह बाते क्यों करते हो? क्योंकि यह मेरी जिन्दगी का सवात है. मुझे इनमे कोई दिल्चस्पी नहीं है. तुम्हें एक ऐसा मजाग लगता है? माना कि मैं पीकर आया हूँ लेकिन तुम्हारे निशे के आगे कुछ नहीं है. हमारे बीच जो फासला है वो सरफ दो कदम का है. और अगर यह दो कदम तुम मेरी तरफ पढ़ा लो, तो हम अलग नहीं होंगे. मेरी प्यार को समझने की कोशिश करो. अब मैं तुम्हारे बेना नहीं रह सकता. सच कह रहा हूँ. नहीं चीपाओंगे साहत्रे. दुशे! चाचा! अंदर जाओ तुम्हारे अंदर जाओ! पा। मैने कुझे शेताओनी दी थी ना? अदर की उच्छाइन, कि तरा पंदानंजłe थी? तुम्हे उचेओं आया, तुम्हें यहाँ? क्यूश प yaz थी? तिरी इतनी हिमेत के मेरा हाथ पकड़ता है सब को पता चल जाएगा तुम्हें अपने भाई को जवाब देना पर जाएगा किस जवाब की बात कर रहा है है किस बारे में कह रहा है और कितने सालों तक ऐसे चुपाएंगे यह ज़र अपने भाई से पूछो किस बारे में पूछो उसे सर दोरा बाबुजी इज़त, मान, प्रतिष्ठा इन सबसे बड़ा होता है प्यार लेकिन आपका छोटा भाई इन पहली तीन वैल्यूज को बचाने के लिए प्यार को मार रहा है तुझे पता है तु क्या कह रहा है मैं अपनी फैमिली के बारे में कितना सोचता हूँ तु क्या जानता है आप नहीं सर आपके पूरी फैमिली आपके इज़त बचाने के लिए बहुत सोचती है और इसमें सबसे आगे है आपका भाई हाँ मानता हूँ तो वो मेरा भाई है मेरी इज़त बचाने के लिए सोचता थे उसमें बुरा क्या है यह आपकी बड़ी बेटी है सर, शादी से पहले यह बहुत खुश थी, लेकिन शादी के बाद यह खामोश है, इसका क्या मतलब? तुझे पता नहीं का है, मेरी बेटी और डामाद दोनों एक साद बहुत खुश हैं, जाकर पहले अपने बेटी से पूश लो, डामाद जी, जरा बेटियां को बूलाना? गायत्री, गायत्री, गा, आप, उसका नाम गायत्री सर, आपके डामाद को बता दीजिए, और एक बात बता दू आपके छोटी बेटी से शादी करने के लिए इस गाओं के बाहर कोई 20 साल से इंतिजार कर रहा है और उसके आदमी यहाँ पर भी है जिनमें से एक को मैं यहाँ पर मारने वाला हूँ यह रहा वो 20 साल पहले इसी आदमी ने आपकी बेहन पर बुरी निज़र डाली थी सर और इसी आदमी ने आपकी बेटी पर बुरी निज़र डाली है मैं आपके आँखों के सामने इसे मारूँगा तो आखिर चिप किस से रही है तो कितने भी कोशिश कर ले पर सच्चाई से छिप नहीं सकती रिशी रिशी ही सच्चाई है वो घर के बाहर ही है अंदर आना तो उसके लिए बहुत आसान है मगर उसे यकीन है कि तू उसके लिए बाहर जाएगी अइंड़ fault मैं मैं किसी से तौ नहीं करती थी इसलिए कहाँ जाना था पता नहीं था इसलिए हात लग गई तुने मेरे बारे में बताया वो तेरी गल्ती नहीं थी थी कि मुझे मनल का पता यहीं था लेकिन तुम्हारे साथ ऐसा नहीं है सावित्री, तुम्हें कहा जाना है तुम अच्छे तरह से जानती हो, लेकिन कैसे जाना है वो नहीं जानती हो जित पर अड़े रहना सिर्फ अपने बारे में ही सोचना सही नहीं है सावित्री प्यार को खोने के लिए एक मिनिट काफी है पर उसे पाने के लिए पूरी जिन्दगी खत्म हो जाती है अब तुझे क्या चाहिए, तुखुद ही सोच ले ये सब मैं तुझे इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जो मेरे साथ हुआ है वो वो तेरे साथ ना हो बापू दिखने में राक्षस जैसा जरूर है लेकिन है ये बहुत सेंसिटिव इसे मत मारो प्लीज अगली बार कुंडली देखकर अगर किसी पे बुरी नजर डाली तो नजरे नहीं बचेंगी सुन चाचा, समझा दे इसे बापू, बीस साल तक रुके हो और बीस साल रुक जाओ आदत पड़ जाएगी, चलो, चलो, चलो बापू, चलो आपका प्यार शादी के इस खर्चे में दिखाई देता है, और मेरा प्यार उन लोगों को मारते वक्द ग्या होगा इतनी दूर आने के बाद हम चुप नहीं बैठेंगे मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ, सर जब तक उसके शादी नहीं होती, मैं यहीं रुकूंगा चाहे वो उससे शादी करे, या फिर मुझ से वो हमेशा कन्फ्यूस रहती है, सर उसे फैसला लेने में थोड़ा वक्त लगेगा आप जाकर अपना काम कीजे, मैं तब तक यहीं पर बैठता हूँ डैडी, आओ डैडी, बैठो अगर यह शादी तुझे मनजूर नहीं थी, तो एक बार उससे कह देदी डैडी, उस दिन मंडप में जोर सी चिला कर, मैं सब को बताना चाहती थी, कि मैं यह शादी नहीं करना चाहती हूँ लेकिन मैं बोल नहीं पाई क्योंकि उस वक्त मैंने मा को देखा, चाची को देखा, चाचा को देखा यह सब तो घर से भागी हुई लड़की वापस आ गई, तो सब लोग बहुत खुश थे तब मैंने आपको देखा मेरी बड़ी बेटी की शादी हो रही है, इसलिए आप सर उठाकर गर्व से खड़े थे तो मैंने अपना सर जुकाया मेरे बारे में आप लोग इतना ज्यादा मत सोचिए मुझे एड़्जेस करना आता है, इसलिए आज नहीं तो कल मैं अपने पती से मिल जाओगी, लेकिन आप छोटी के बारे में सोचिए मुझे से बहुत बड़ी भूल हो गई पहिया है क्रिश्णा दुख और सुख के बीच ज्यादा फासला नहीं होता मुझे सुख देने की तूने कोशिश की और तूने मेरी बीटी को दुखी कर दिया इस घरवालों को क्या चाहिए वो उससे ज्यादा तुझे पता है तू उन्हें दे सावित्री, सावित्री, सावित्री दरवासा बंद करके बैठी है, मूरत का टाइम हो रहा है, चल तुझे सुनाएं नहीं देता, क्या, चल क्या हुआ बेटी, टाइम हो रहा है, मूरत निकल जाएगा आप सब लोगों के बुलाने के बावजुद मेरे कदम क्यों नहीं उठ रहे सावित्री को तो शादी करना बहुत पसंद है न तो फिर उस फोटो में जो खुशी है, वो आज मेरे चहरे पर क्यों नहीं शादी से पहले हर लड़की इसी तरह डरती है मैं डरने ही रही हूँ बाबा, गुस्से में हूँ वो कौन है बाबा, जो आपसे ऐसे बात करके बाहर मेरे इंतजार में बैचा हुआ है कहता है कि वो मुझसे बहुत प्यार करता है, मैं इस शादी से इंकार कर दूँँगी और उसे पूरा यकीन है कि मैं भी उससे प्यार करती हूँ आप लोग मुझसे प्यार करते हो ना मेरे बारे में आप सब सोचते हो ना फिर सर्फ उसी ने कैसे जाना कि मेरे दिल में क्या चल रहा है शायद हर लड़की ऐसी ही होती है जो हालाद से लड़े वो खुश रहती है और जो ना लड़ पाए वो दुखी रहती है उसने मुझे समझ लिया है पापा दीदी की शादी के वाक मैंने बहुत कलत किया अब वो कलती नहीं दोराना चाहती हर घर में एक लड़की रहती है हम उससे नहीं समझ पाते इस बात का एसास मुझे आज हुआ कैसा ना समझ बाप हूँ मैं गायत्री शादी के दिन मुझसे कुछ कहना चाहती थे लेकिन कह नहीं भाई ये बेटी की नहीं बाप की हार थी उस लड़के ने डाट सहलिया, मार सहलिया इस से उसके प्यार का अंदाजा लगाया जा सकता है तेरे दीदी के समय मुझसे गलती हुई है लेकिन वो अंजाने में हुई आज मैं वो गलती नहीं दुराने वाला अरे वो तुझे मिला कहां था ये तू बता हम सब का परिचे उसने हम सब से करवा दी अगर ऐसे ही सोते रहोगे तो शादी हो जाएगी अगर तूफान मचा रखा है और यहाराम से सो रहे हो बार जा के सो जाँ ए उठो अठो हटो या से अज के बाद ये जगे मेरी है एक्सक्यूस्मी प्लीज एक्स्क्यूस्मी वाट्स कोई यही बाकी था अई प्लीज वाट्स कर दो रहे किस्टान सु सकता करेग़ूदाव टूपिए मेरी है अटन बॉर्ड्स झालिच सब्सक्ता सब्सक्यूस्मी थेजए दुलन भाग गई है नहाँ वाइड यू अल्वेस न्री रेलेशन्स यू गो लोकल लोकल तिपिकल इंडियन मत्रिमोनियल वन्मोर न्री गॉन इंटो द्रेन वत तो से ओल्डी यू स्पंट सो मच पर इस कुर्था बत अल्वेस्ट तिपिकल ओल्ड मर्मरिंग यू स्पंट झाल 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 झाल